सो टेक फैमिली, आज unboxing करेंगे Poco M6 Plus 5G smartphone की। अगर इस स्मार्टफोन की बात करूँ, ये स्मार्टफोन आपको दो वेरिएंट में देखने को मिल जाता है, 6 GB RAM के साथ एंड 8 GB RAM के साथ। एंड ये स्मार्टफोन तीन कलर्स में अवेलेबल देखने को मिलेगा, ब्लैक कलर में, पर्पल कलर में एंड आपको मिल जाता है सिल्वर कलर में। जो कलर आपको सही लगता है आप उस कलर की ओर जा सकते हो। अभी स्मार्टफोन की unboxing करते हैं। वैसे वेरिएंट की बता दूं कि जो 6 GB variant है वो आपको 12,000 के बजट रेंज में देखने को मिल जाता है। जो 8 GB variant है वो आपको 13,000 के प्राइस रेंज में देखने को मिल जाता है। अगर मैं बॉक्स की बात करूं तो सामने कुछ आपको ऐसे बॉक्स देखने को मिल जाएगा। Poco M6 Plus 5G देखने को मिल जाता है। Poco की बैजिंग यहाँ पर देखने को मिलेगी। मेड इन इंडिया स्मार्टफोन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। कोई स्मार्टफोन की फोटोज वगैरह मेंशन नहीं की हुई। लेफ्ट हैंड साइड भी आपको Poco M6 5G देखने को मिलेगा एंड राइट हैंड साइड भी आपको Poco M6 5G यहाँ पर देखने को मिल जाता है। अगर अदर स्पेसिफिकेशन की बात करूँ कि आपको बॉक्स में क्या देखने को मिलता है, तो Snapdragon 4 Gen आपको इसमें CPU देखने को मिल जाता है। 108 मेगापिक्सल के साथ डुअल कैमरा देखने को मिलेगा। 33 मेगापिक्सल के साथ आपको टर्बो चार्जर देखने को मिल जाता है एंड 5013 mAh के साथ बैटरी है। 16 GB RAM expansion करने का ऑप्शन मिल जाता है। हाइपर OS पर बेस्ड होने वाला है। डिस्प्ले की बात करूँ, फुल HD plus display मिलेगी, 120 रिफ्रेश रेट के साथ है, प्रीमियम ग्लास डिज़ाइन के साथ देखने को मिल जाता है। तो ये इसके मेन स्पेसिफिकेशन वगैरह आपको बॉक्स पे मेंशन किए हुए मिल जाते हैं। अभी फ़ोन को unboxing करते हैं, देखते हैं स्मार्टफोन हमें कैसा देखने को मिलता है। तो भाई सील ब्रोक कर दिए एक साइड से, दूसरी साइड से भी सील ब्रोक कर दिए। अभी ओपन करते हैं इस स्मार्टफोन को, मतलब Poco M6 Plus 5G smartphone की unboxing स्टार्ट है। आजा मेरी जान, आ गया। तो इस बॉक्स को यहाँ पर रख देता हूँ, यहाँ पर ठीक है। तो बॉक्स ओपन करते ही आपको बॉक्स में से एक और बॉक्स देखने को मिल जाता है। यहाँ पर सामने आपको पोको लिखा हुआ मिल जाता है। इसको बाहर निकालता हूँ, ये रहा, ओपन कर देते हैं। Wait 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 wait, focus focus focus. तो सामने आपको सिम इंजेक्टर पिन यहाँ पर देखने को मिल जाएगी एंड यहाँ पर हमें केस भी मिल जाता है। मैंने वैसे Poco M6 की भी unboxing की हुई है मेरे चैनल पे, आपको वो वीडियो भी देखने को मिल जाएगी। अगर आपने चेकआउट करनी है तो चेकआउट कर सकते हो। तो अगर आपको ये पढ़ना है यूज़र गाइड मैन्यू तो पढ़ सकते हो। वारंटी कार्ड इसके साथ है कि नहीं है? पोको वारंटी नोटिस, ओके ठीक है भाई। हार्डवेयर प्रोडक्ट की 1 साल की वारंटी होने वाली है। पोको बैटरी की या किसी और चीज़ प्रोडक्ट की तो 6 मंथ की होने वाली है। सही है भाई, खुद भी पढ़ लेना जब आप इस स्मार्टफोन को बाई करोगे। भी ये रहा हमारा कवर, केस की क्वालिटी कैसी है चेकआउट करवा देता हूँ।
केस की क्वालिटी नॉर्मल होने वाली है, मतलब आपको 1 से 2 मंथ बाद केस को आफ्टर मार्केट बाय करना पड़ेगा। एंड ये जो कवर है येलो बहुत जल्दी पड़ने वाला है, इतना अच्छा नहीं कह सकता, लेकिन ठीक है, आपको साथ में कवर दे रहे हैं, अच्छी बात है। कई स्मार्टफोन ऐसे आते हैं जो आपको केबल या चार्जर भी नहीं प्रोवाइड करते 12 से 13 हज़ार के बजट रेंज में, लेकिन Poco M6 Plus में आपको ये चीज़ मिल रही है तो एक प्लस पॉइंट है, ठीक है। साइड में रख देता हूँ। ये रहा हमारा स्मार्टफोन। स्मार्टफोन को बाहर निकालते हैं। निकालने के पहले चार्जर वगैरह भी चेकआउट करवा लेता हूँ, उसके बाद और चीज़ें करेंगे। ये रहा भाई हमारा 33 वाट के साथ अडेप्टर। आजा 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 आजा, ऐसे निकलेगा अभी। ये रहा हमारा 33 वाट्स के साथ अडेप्टर देखने को मिल जाता है। फास्ट चार्जर नहीं कह सकता, लेकिन हाँ अच्छी जल्दी चार्ज कर देगा ये अडेप्टर। फिर भी क्वालिटी अच्छी होने वाली है, केबल की क्वालिटी भी अच्छी है, लेंथ आपको अच्छी मिल जाती है। पता चल जाता है, मैंने फ़ोन वगैरह बहुत अनबॉक्सिंग किए हुए हैं तो अभी थोड़ा सा पता चल जाता है कि केस की क्या कैसी है कैसी नहीं है, केबल क्वालिटी, अडेप्टर वगैरह अच्छा मिल जाता है भाई। साइड में रख रहा हूँ, फ़ोन को रीबूट करते हैं अभी। इन दोनों को साइड में रखता हूँ सबसे पहले, इसका कोई काम नहीं है। ये रहा हमारा स्मार्टफोन। स्मार्टफोन मैंने खुद भी नहीं चेकआउट किया, देखते हैं अभी कैसा है ये। फ्रंट लुक कुछ ऐसा देखने को मिलेगा, बैक लुक चेकआउट करते हैं। बैक लुक आप चेकआउट कर सकते हो भाई। मैंने ब्लैक कलर में बाय किया है। आपको डबल डिज़ाइन लुक कलर देखने को मिलेगा, मतलब यहाँ पर आपको सारी कलर देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आपको फुली ब्लैक देखने को मिल जाता है। मेरे को पता नहीं लग रहा कि आपको दिख रहा है, अभी दिख रहा होगा आपको, चेकआउट करना। ये ग्लास बैक के साथ है, इसमें आपको फिंगरप्रिंट बहुत ऐसे लगने वाले हैं, तो आपको केस लगाना पड़ेगा जब भी आपको इस स्मार्टफोन को यूज़ करना पड़ेगा। एंड ग्लास बैक के साथ इसमें कोई प्रोटेक्शन है कि नहीं पीछे, ये नहीं आपको कोई कहीं पर भी मेंशन किया हुआ है पोको वालों ने, लेकिन फ्रंट आपको लाइक डिस्प्ले में आपको गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन मिल जाती है। ओवरऑल लुक की बात करते हैं भी, वैसे साइड में बहुत सेक्सी स्मार्टफोन है भाई, डिज़ाइन लुक सच में ए नंबर कह सकता हूँ मैं। तो राइट हैंड साइड आपको वॉल्यूम अप एंड डाउन यहाँ पर बटन देखने को मिल जाएंगे, नीचे उसको आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल जाता है। एंड स्पीकर्स आपको सिंगल स्पीकर देखने को मिल जाता है यहाँ पर। एंड टाइप सी पोर्ट यहाँ पर देखने को मिलेगा चार्जिंग के लिए। तो सिम ट्रे आपको यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड देखने को मिल जाएगी। ऊपर आपको 3.5 mm जैक देखने को मिल जाता है, आईआर ब्लास्टर देखने को मिल जाता है, जिसके साथ आप अपना एसी हो गया, रेफ्रिजरेटर हो गया, कोई भी चीज़ अगर आपने यूज़ करनी है कर सकते हो। दो कैमरे आपको साइड में देखने, बैक साइड में देखने को मिल जाते हैं। कैमरे की बात करूँ तो 108 मेगापिक्सल के साथ आपको मेन कैमरा देखने को ये वाला मिल जाएगा एंड उसके ही नीचे आपको 2 मेगापिक्सल के साथ मैक्रो मिल जाता है। LED flash देखने को मिलेगी एंड जो सेल्फी है, सेल्फी आपको 13 मेगापिक्सल के साथ सेल्फी मिल जाएगी यहाँ पर, अभी आपको शो हो रही होगी ना। तो रीबूट करता हूँ स्मार्टफोन को।
देखते हैं अभी अंदर हमें फीचर्स वगैरह कौन से देखने को मिल रहे हैं। खुल जा SIM SIM. Android, okay, powered by Android Poco. तो रीबूट करने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो मैं वीडियो को आगे के आगे पॉज करूँगा, तो आगे के आगे सॉरी स्किप करूँगा। तो जब ये रीबूट हो जाता है तब फिर हम अपनी वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो ठीक है भाई, स्मार्टफोन हमारा जो है वो रीबूट हो गया है। अगर मैं इसकी डिस्प्ले से स्टार्ट करते हैं सबसे पहले तो इसकी डिस्प्ले क्वालिटी अच्छी होने वाली है। 6.79 इंच के साथ आपको IPS LCD देखने को मिलेगी, फुल HD वैसे प्लस डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, 120 रिफ्रेशड है, 550 निट्स की ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। ब्राइटनेस शो कर देता हूँ, अभी फुल नहीं है, अभी ब्राइटनेस फुल नहीं है भाई। ब्राइटनेस 550 निट्स के साथ ब्राइटनेस है एंड 120 रिफ्रेशड होने वाली है डिस्प्ले। गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोडक्शन आपको फ्रंट में देखने को मिल जाती है, वो मैंने आपको बता ही दिया है। इसकी सेटिंग में चलते हैं। Got it got it got it, ठीक है भाई, ये रही हमारी setting. Setting about phone, Snapdragon 4 Gen 2 इसमें आपको CPU देखने को मिल जाता है, जो कि गेमिंग के लिए अच्छा हो जाएगा। अगर आपने गेमिंग कोई भी करना चाहते हो कर सकोगे, दिक्कत नहीं आएगी। अगर मैं OS की बात करूं तो ये रन करता है हाइपर OS पर, ठीक है, जो कि एंड्रॉयड 14 पे बेस्ड होने वाला है। एंड 2 साल की आपको OS update वगैरह देखने को मिल जाएगी। 5013 mAh के साथ बैटरी देखने को मिल जाती है, 33 वॉट के साथ फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाती है। मैंने आपको पहले भी बता दिया था। कैमरा क्वालिटी भी एक बार चेकआउट करवा देता हूँ यहाँ से आपको। वैसे 108 मेगापिक्सल के साथ मेन कैमरा देखने को मिल जाता है। रिव्यू वीडियो बनाऊंगा फुल वीडियो कि कैसा है कैसा नहीं है, कैमरा बाय करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, वो बाद में बनाऊंगा वीडियो। लेकिन सबसे पहले एक सैंपल से दिखा देता हूँ आपको साथ में फ़ोटो क्लिक करके कि फ़ोटो डिटेलिंग में ले रहा है कि नहीं ले रहा है। आप सभी के सामने Poco M6 Plus 5G smartphone है एंड ये रहा हमारा पोको का बैच। ठीक है, अभी फ़ोटो वगैरह डिटेल में अभी तो ली है, लेकिन आउटडोर एक्सपीरियंस कैसा है, इंडोर एक्सपीरियंस है, वो अलग से वीडियो बनाऊंगा। इस फुल वीडियो रिव्यू बनाऊंगा, मेरे चैनल पे देखने को मिल जाएगी जब तक शायद आप देखोगे ये वीडियो, तो खुद भी आप चेकआउट कर लेना। अगर सेल्फी की बात करूँ, 13 मेगापिक्सल के साथ फ्रंट सेल्फी देखने को मिल जाती है। और रैम एक्सपेंशन करने का इसमें आपको ऑप्शन मिल जाता है, मतलब रैम को थोड़ा सा आप अपग्रेड कर सकते हो, वो खुद ऑटो अपडेट कर लेगा, वो दिक्कत नहीं आएगी। सेटिंग में जाके आपको पता चल ही जाएगा जब आप स्मार्टफोन को यूज़ करोगे। IR blaster देखने को मिल जाता है, फिंगरप्रिंट स्कैनर वगैरह, वो हर एक चीज़ इसमें देखने को मिल जाती है। प्लस IP53 की स्मार्टफोन में रेटिंग मिल जाती है। मतलब IP53 की रेटिंग का मतलब ये होता है कि ये स्मार्टफोन डस्ट प्रूफ होने वाला है, डस्ट एंड वाटर रेजिस्टेंट होने वाला है। मतलब अगर थोड़ी मिट्टी वगैरह गिर जाती है तो स्मार्टफोन ख़राब नहीं होने वाला। जब थोड़ा पानी वगैरह गिर जाता है तो स्मार्टफोन ख़राब नहीं होने वाला। अगर मैं अपने और से बताऊँ ना, मैंने इतने स्मार्टफोन अनबॉक्स किए हैं 11 से 12 हज़ार के बजट रेंज में, इसका लुक डिज़ाइन सच में बहुत अपर है। हाथ में ईजिली कैरी कर सकते हो, एक हाथ से अपना आप स्मार्टफोन ईजिली आप यूज़ कर सकते हो, वहाँ पर दिक्कत वगैरह प्रॉब्लम नहीं आने वाली। वैसे ओवरव्यू अच्छा है, कलर वगैरह बहुत प्यारे आ रहे हैं, लुक डिज़ाइन सच में बहुत अपर है। ब्लैक कलर में फुली ब्लैक देखने को मिल रहा है। वीडियो में आपको कैसा लग रहा है कैसे नहीं है मेरे को नहीं पता, लेकिन अभी मैंने हाथ में खुद स्मार्टफोन को पकड़ा हुआ है तो स्मार्टफोन लग नहीं रहा कि 11-12 हज़ार के बजट रेंज का होगा। लुक ही इतना अच्छा है। साइड में आपको मैटी ब्लैक देखने को मिलेगा डिज़ाइन, एंड यहाँ पर आपको ग्लास बैक देखने को मिल जाती है। ग्लास में कोई प्रोटेक्शन है कि नहीं है ये चीज़ मेंशन नहीं की हुई, लेकिन यहाँ पर भी दो कलर मिल रहे हैं। यहाँ पर फुली ब्लैक देखने को मिलता है, यहाँ पर आपको ब्लैक के साथ स्टारी कलर्स वगैरह देखने को मिलेंगे। थोड़ा डार्क ग्रे कह सकता हूँ मैं इस कलर को, ठीक है। इंटरनेट में खुद फोटोज़ वगैरह चेकआउट भी कर लेना अगर बाय करना चाहते हो। लुक डिज़ाइन अगर आपको मैटर करता है तो इसको मैं नंबर अच्छे दे सकता हूँ। बैटरी भी इसकी अच्छी हो जाएगी, 5013 mAh की बैटरी, मतलब एक दिन तो आपका नॉर्मली निकल जाएगा, चाहे आपने कोई भी हैवी सॉफ्टवेयर यूज़ करना है ईजिली यूज़ कर लोगे, वहाँ पर दिक्कत प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो स्मार्टफोन के बारे में मैंने आपको बता दिया, स्मार्टफोन बाय करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए ये नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, लेकिन ये वीडियो सिर्फ अनबॉक्सिंग वीडियो थी। मेरे को स्मार्टफोन अच्छा लगा, सच बताऊं तो यार स्मार्टफोन वैल्यू फॉर मनी हो जाएगा मेरे को ये लग रहा है, लेकिन आगे जाके टेस्ट करूंगा, 3-4 दिन इस स्मार्टफोन को यूज़ करूंगा, फिर वीडियो बनाऊंगा, फिर मैं आपके सामने शो करूंगा। तो I hope कि अभी आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो यार वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ऐसे अनबॉक्सिंग वीडियोस वगैरह मैं अपने चैनल पर करता रहता हूँ।